एक बार की बात है, एक दूर देश में ग्रुग नाम का एक बदसूरत ट्रोल रहता था। वो हरे रंग की त्वचा, उभरी हुई आंखों और टेढ़ी नाक वाला प्राणी था, जो किसी भी अन्य प्राणी से भिन्न था। ग्रुग एक पुल के नीचे रहता था जो तेजी से बहने वाली नदी पर फैला हुआ था, और वह अपने दिन लोगों को डराने और उसके पुल को पार करने की हिम्मत करने वाले किसी भी व्यक्ति से टोल मांगने में बिताता था। ग्रुग एक खुश ट्रोल नहीं था। वो अकेला था और वह चाहता था कि कोई उससे बात करे, कोई ऐसा व्यक्ति जो उसकी कुरूपता को देखे और उसकी सराहना करे कि वह कौन है। लेकिन जब भी वह दोस्त बनाने की कोशिश करता, लोग उसकी शक्ल से डरकर चिल्लाते और भाग जाते। एक दिन सोफिया नाम की एक युवा राजकुमारी नदी के दूसरी ओर रहने वाली अपनी दादी से मिलने के लिए देश से होकर यात्रा कर रही थी। जब वह पुल पर पहुंची तो ग्रुग उसके सामने आया, उसकी आंखों में द्वेष की चमक थी। वहां कौन जाता है? वह गुर्राया, और तुम मेरे पुल को पार करने के लिए कितना टोल चुकाओगे? सोफिया डरी नहीं। वह एक बहादुर और दयालु राजकुमारी थी, और उसने ग्रुग की आंखों में उदासी देखी। वह उसके पास आई और बोली, अच्छा ट्रोल सर, मुझे कोई टोल नहीं चुकाना है, लेकिन मेरे पास कुछ ऐसा है जिसमें आपकी रुचि हो सकती है। ग्रुग को संदेह था, लेकिन वह जिज्ञासु भी था। इससे पहले उसे कभी किसी ने कुछ भी ऑफर नहीं किया था। सोफिया ने अपनी टोकरी में हाथ डाला और ताज़ी पकी हुई रोटी का एक टुकड़ा निकाला। उसने इसे ग्रुग की ओर बढ़ाया और कहा, ये रोटी प्यार और दयालुता से बनाई गई है। क्या आप इसे आजमाना चाहेंगे? सोफिया के फैले हुए हाथ से सावधानी से रोटी लेने से पहले ग्रग एक पल के लिए झिझका। उसने उसे सूंघा, फिर एक छोटा सा काट लिया। जैसे ही उसके मुंह में स्वाद फूटा, उसकी आंखें आश्चर्य से फैल गईं। उसने पहले कभी इतनी स्वादिष्ट चीज का स्वाद नहीं चखा था। सोफिया ग्रुग को देखकर मुस्कुराई और बोली, मुझे खुशी है कि आपको ये पसंद आया। क्या आप बाकी बातें मेरे साथ साझा करना चाहेंगे? ग्रुग को अपने कानों पर विश्वास नहीं हो रहा था। इससे पहले कभी किसी ने उसके साथ कुछ भी साझा करने की पेशकश नहीं की थी। उसने उत्सुकता से सिर हिलाया और वे दोनों पुल के पास घास के किनारे बैठ गए और रोटी बांटने लगे। जैसे ही उन्होंने खाना खाया, सोफिया ने ग्रुग से बात की और उसकी कहानियां सुनी। उसे पता चला कि वह स्वभाव से एक मतलबी ट्रोल नहीं था, लेकिन जिस तरह से लोग उसके साथ व्यवहार करते थे, उससे वह कड़वा और क्रोधित हो गया था।
सोफिया ने ग्रुग की कुरूपता को देखा और उसके भीतर की अच्छाई को पहचाना। उस दिन के बाद से सोफिया जब भी उस देश की यात्रा करती थी तो ग्रुग से मिलने जाती थी। वो उसके लिए भोजन, किताबें और अन्य छोटी छोटी चीजें उपहार लेकर आई जिनका उसे लगा कि वह आनंद ले सकता है। ग्रुग उसकी मुलाकातों का इंतजार कर रहा था और वो बदलने लगा। वो और अधिक मुस्कुराया, उसकी आंखें नई खुशी से चमक उठीं और उसने दुनिया को एक अलग नजरिए से देखना शुरू कर दिया। आखिरकार सोफिया की दयालुता की बात पूरे देश में फैल गई और लोग ग्रुग को एक नए तरीके से देखने लगे। उन्होंने उससे डरना बंद कर दिया और उसके साथ सम्मान और दयालुता से पेश आना शुरू कर दिया। ग्रुग इस परिवर्तन से चकित था और सोफिया का आभारी था कि उसने उसे दिखाया कि दुनिया में अच्छाई है। साल बीतते गए और सोफिया बूढ़ी हो गई। एक दिन जब वह मृत्युशैया पर थी, ग्रुग उसके सामने प्रकट हुआ। वो अब एक बदसूरत ट्रोल नहीं बल्कि एक सुंदर राजकुमार था, जो सोफिया के प्यार और दयालुता से बदल गया था। सोफिया उसे देखकर मंद मंद मुस्कुराई और बोली, मेरे प्रिय ग्रुग, तुम एक राजकुमार बन गए हो। तुम हमेशा मेरी नजरों में राजशाही थे, लेकिन अब दुनिया भी इसे देखती है। ग्रुग ने उसका हाथ थाम लिया और कहा, धन्यवाद सोफिया, मैं सब कुछ तुम्हारा ऋणी हूँ। तुमने मुझे दिखाया कि दया और प्रेम सबसे बदसूरत प्राणियों को भी बदल सकता है। सोफिया फिर मुस्कुराई और बोली, मुझे तुम पर गर्व है, मेरे प्यारे ग्रुग। तुम एक सच्चे राजकुमार बन गए हो, अपने रूप या उपाधि के कारण नहीं, बल्कि अपने दिल के कारण। सोफिया का उसी दिन निधन हो गया, लेकिन ग्रुग ने उसे जो सबक सिखाया था, वो कभी नहीं भूला। उन्होंने अपने राज्य पर दयालुता और करुणा के साथ शासन किया, और उन्होंने ये सुनिश्चित किया कि उनकी उपस्थिति के कारण किसी के साथ कभी भी गलत व्यवहार न किया जाए। वो पूरे देश में दयालु राजकुमार के रूप में जाना जाने लगा, और लोग उसकी सलाह लेने और उसकी कहानियां सुनने के लिए दूर दूर से यात्रा करते थे। और इसलिए ग्रुग ने अपने बाकी दिन एक खुश और दयालु राजकुमार के रूप में बिताए। वो जहां भी गया, प्यार और दयालुता फैलाता रहा। वो जानता था कि वह सब कुछ एक बहादुर राजकुमारी की दयालुता का ऋणी है, जिसने उसकी कुरूपता को देखा था और उसके भीतर की अच्छाई को पहचाना था।
यदि आपको मेरी यह कहानी पसंद आई है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक शेयर करें। अगर आप अपने और अपने प्यार के लिए कहानी लिखवाना चाहते हैं, प्यारा सा एक कमेंट जरूर करें। Thanks for watching. Like, subscribe and share. Visit our channel for new interesting more video Thunder Story. Happy ending.